नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, ये navy Tradesman की भर्ती की लेकर आया हूँ। आप में से बहुत बड़ी संख्या में रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास कि मैं उसके ऊपर आप लोगों को क्लैरिफिकेशन दूँ। देखो भाई, ये नोटिस मेरे पास कल ही आ गया था इवनिंग में, बट आप जानते हैं जब तक उस नोटिस के बारे में प्रॉपर जानकारी ना मिले तो आप लोगों को मैं अपनी साइड से गाइड नहीं कर सकता, अदरवाइज़ वो चीज़ गलत होगी। मैं पहले ही कुछ चीज़ें क्लियर कर दूँ, अभी इस नोटिस को ऑफिशियल साइट पे नहीं डाला गया है। हाँ, आप जो है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में और जो multiple door to door newspaper आप लोगों के जो है घर पर आते हैं उसमें आप लोग इस भर्ती के बारे में देख सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो है पूरी श्योरिटी है कि ये जो है बिल्कुल जो है लीगल वैकेंसी है, इसमें किसी भी प्रकार का आप लोगों को ऐसा नहीं है कि ये नोटिस फेक है। जब ऑफिशियल साइट पे आप लोगों के सामने कुछ समय बाद आ जाएगी तब आप लोगों को और क्लैरिटी मिल जाएगी। बाकी कब आएगा इसकी जानकारी नोटिफिकेशन में डिपार्टमेंट ने नहीं दे रखी है, लेकिन वैकेंसी जल्द से जल्द आप लोगों को देखने को मिलेगी। यहाँ पर अप्रेंटिस वाले बच्चों को भी मौका दिया है और आईटीआई वाले बच्चों को भी मौका दिया है। अब दोनों कैटेगरी में किस बेस पे आप लोग अप्लाई कर पाएंगे अभी आप लोगों को मैं समझा दूंगा। और इस बार सिलेबस जो है इस नोटिस के अकॉर्डिंग सिलेबस में भी फेरबदल आप लोगों को दिख रहा है। अब की बार इन्होंने जो आईटीआई वाला टेक्निकल पार्ट जो होता है वो भी इन्होंने डाल दिया है 50 मार्क्स का। बाकी जो नॉन टेक्निकल जैसा चल रहा था वैसा ही आप लोगों का है। यहाँ पर अगर मैं ट्रेड की बात करूँ तो मशीनिस्ट वाली वैकेंसी में टनर और मशीनिस्ट के बच्चे, ड्राइवर क्रेन ऑपरेटर में क्रेन ऑपरेटर वाले बच्चे, जो शिपराइट होता है उसमें शिपराइट वुड वाले बच्चे, पेंटर में पेंटर वाले बच्चे, फिटर में फिटर वाले बच्चे, और फिटर की आप लोग देख रहे हैं अन्य कैटेगरी देख सकते हैं। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी देखो पूरी क्लैरिटी तो अच्छे तरीके से आप लोगों को तब क्लियर हो पाएगी जब इसका नोटिस डिपार्टमेंट अपनी ऑफिशियल साइट पे डालेगा। और बाकी जैसे ही डालता है उसकी जानकारी की चिंता मत कीजिए, वो मैं आप लोगों को दे दूंगा। उसके बाद यहाँ पर स्किल्ड जो एम्यूनेशन है आप लोगों का, इसमें ट्रेड आप लोग देख सकते हैं, जैसे आप लोगों की इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, इलेक्ट्रोप्लेटर है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, आप लोगों का मैकेनिक जो आप लोगों का होता है मैकेनिक मोटर करके भी है यहाँ पर। तो इस तरीके की यहाँ पर ट्रेड आप लोगों को दे रखी है। और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के बारे में आपको बता दिया, इलेक्ट्रिशियन भी है यहाँ पर। और उसके बाद जो है यहाँ पर अगर और कोई ट्रेड है तो आप लोग इस पर नज़र मार रहे हैं ना। कोपा वाले बच्चों की ट्रेड मुझे यहाँ पर नहीं दिख रही, सो कोपा वाले यहाँ से जो है आउट हो चुके हैं। बाकी आप लोगों को मैं एक चीज़ बता दूं, जैसे ही इसका नोटिस मेरे सामने आता है ऑफिशियल साइट पे, उसका जल्द से जल्द आप लोगों को मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा। अभी बात इतना आप लोग समझ लो कि वैकेंसी आप लोगों के लिए यहाँ पर आप लोगों को दिखने वाली है और जैसी आएगी उसकी जानकारी मैं आप लोगों को दूंगा। अभी कुछ ऐसी जानकारियाँ हैं जो मैं इस नोटिस में आप लोगों को दे देता हूँ। फीस आप लोग जानते हैं डिपार्टमेंट दो सौ रुपये के आसपास लेता है, तो यहाँ पर दो सौ पाँच रुपये इन्होंने रखी हुई है।
अगर मैं एज की बात करूं तो एज इसमें 18 से 25 साल आप लोगों के लिए रखी है। उसके बाद सिलेबस की बात करें तो सिलेबस टॉपिक वाइज आप ऊपर देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक साथ ही बता देता हूँ। जो जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग है वो 10 नंबर, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड 10, जनरल इंग्लिश 10 और जनरल अवेयरनेस 10, जिसमें जो आप लोगों की ट्रेड अवेयरनेस होगी वो 50 नंबर की होगी, जो मैंने आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया। उसके बाद ये जो है इन्होंने सेग्रीगेशन किया हुआ है कि ये जो टॉपिक दे रखे हैं ऊपर कौन कौन से टॉपिक आप लोगों के लिए अवेलेबल है। बाकी ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे इस पर अपडेट आती है मैं आपसे वादा करता हूँ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दूंगा। ये ओपनिंग ऑफ और क्लोजिंग ऑफ ऑनलाइन डेट है, लेकिन उन्होंने प्रॉपरली अभी मेंशन इसे नहीं किया है। बस यहाँ पे 28 days from opening date of registration, तो रजिस्ट्रेशन अभी चालू नहीं किया है। अभी इसको जो है यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में डाला गया है। जैसी ये ऑफिशियल साइट पे आता है मैं आप लोगों को इसकी जानकारी दे देता हूँ। उसके बाद एक इन्फॉर्मेशन मुझे और देनी है आप लोगों को, वो मैं आप लोगों को दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, दो कैटेगरी में वैकेंसी दे रखी है, एक तो आप लोगों को अप्रेंटिस के बेस पर और एक आप लोगों को आईटीआई के बेस पर। तो जो बच्चे एससीवीटी वाले हैं वो टेंथ प्लस अप्रेंटिसशिप के बेस पे इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे, और जो बच्चे आईटीआई वाले हैं वो टेंथ प्लस आईटीआई के बेस पे इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो इस तरीके से क्राइटेरिया है, क्योंकि यहाँ पर एससीवीटी वाले बच्चों को अलग से मौका नहीं दिया गया है। तो टेंथ प्लस आईटीआई वाले बच्चों का एक ग्रुप बन गया और एक आप लोगों का आईटीआई प्लस अप्रेंटिस वाले बच्चों का, ये टेंथ प्लस अप्रेंटिसशिप वाले बच्चों का एक ग्रुप बन गया। तो जो अप्रेंटिसशिप वाला ग्रुप है उसमें एससीवीटी वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं इस नोटिस के अनुसार। बाकी अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोगों के सामने जल्दी दिखता है, मैं आप लोगों से वादा करता हूँ उसकी जानकारी आपको दूंगा। और इस नोटिस को मैं टेलीग्राम पे आप लोगों के साथ अभी के अभी शेयर कर दूंगा। आप वीडियो के साथ साथ डिस्क्रिप्शन से जाके जो है यहाँ पर चीज़ें देख सकते हैं। और इसके लिए पढ़ना क्या है, क्या क्या आप लोगों को चीज़ें जो है रेफ़र करने पड़ेगी, वो सारी जानकारी आप लोगों को मैं तब दूंगा जब इसका ऑफिशियल नोटिस मेरे सामने ऑफिशियल साइट पे आ जाएगा। क्योंकि पहले से आप लोगों को देकर किसी भ्रम में आप लोगों को नहीं रखूँगा, क्योंकि बाद में अगर वैकेंसी ऑफिशियल साइट पे नहीं आई तो उस चीज़ का आप लोगों का कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो पहले ऑफिशियल साइट पे आने दीजिए, फिर मैं आप लोगों से और चर्चा करता हूँ। अभी आप लोगों की जो डिमांड थी वो मैंने पूरी कर दी है इस नोटिस के बारे में जानकारी देके। आशा करता हूँ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को सही लगी होगी। किसी प्रकार की कमी लगी तो कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर मेंशन करना, और बाकी आने दीजिए ऑफिशियल नोटिस, फिर आपको मैं जानकारी प्रोवाइड करता हूँ। धन्यवाद।